मेरे हाथ में है एक Colour Changing Phone जिसमें आप पबजी मोबाइल जैसा गेम को 60 एफपीएस में स्मूथली खेल सकते हो। 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप है जिसमें OIS भी है और आप 4K में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। इस फोन के साथ इनबॉक्स आता है 44 वाट का एडेप्टर, फोन 55 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है। हाँ जी दोस्तों, वीवो ने पहली बार Y series में एक Colour Changing Phone को लॉन्च कर दिया है जिसका नाम रखा है ViVO Y100। पिछले कुछ दिनों से इस फोन को मैं थोड़ा हेवी में टेस्ट कर रहा हूँ। चलिए दोस्तों आज रिव्यू करते हैं ViVO Y100 का। तो मित्रों रिव्यू शुरुआत करता हूँ उस फोन की डिस्प्ले से। अब भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। ऐसे भी दोस्तों इसका डिस्प्ले के साइज की तरफ देखा जाए 6.38 इंच फुल एचडी प्लस एक एमोलेड पैनल के साथ आता है। हालांकि इसमें यू शेप का नॉच है, लेकिन इस फोन को जब आप आउटडोर में या डायरेक्ट सनलाइट पर यूज करोगे ब्राइटनेस का कमी आपको नहीं मिलेगा। इसमें है 1300 निट्स का पीक ब्राइटनेस, वाइडवाइन एल वन का सर्टिफिकेशन है और एच डी टेन प्लस को भी सपोर्ट करता है। इस फोन में आप यूट्यूब में फोर के में आराम से वीडियो को देख सकते हो, लैग वगैरह नहीं होता है। आप यहाँ पर देख लीजिए वीडियो में जो कलर कॉन्ट्रास्ट, जो डिटेलिंग दिखाई दे रहा है वो कितना अच्छा है। ऐसे भी लाइटिंग को कितने अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है आप यहाँ पर देख सकते हो। क्योंकि दोस्तों अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो तो आपके लिए जो फोन है परफेक्ट होगा। ऐसे भी इसमें है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। जब मैं इस फोन को थोड़ा हेवी में यूज करता हूँ या स्क्रॉल वगैरह करता हूँ, जिटर वगैरह तो मुझे अभी तक नहीं मिला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक गुड न्यूज मैं आपको बता देता हूँ। इस फोन को मैंने परचेस किया रॉय कंप्यूटर मोबाइल शॉप से, मुझे बहुत ज्यादा डिस्काउंट मिला है। अगर आप ViVO Y100 या कोई भी एक फोन को परचेस करना चाहते हो ज्यादा डिस्काउंट के साथ, तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल करके फोन को ऑर्डर कर सकते हो और कैश ऑन डिलीवरी में आप पेमेंट भी कर सकते हो। अब बात करते हैं इस फोन की परफॉर्मेंस के बारे में। ऐसे भी जो फोन आता है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से 900 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.4 गीगाहर्ट्ज में और इसमें जो जीपीयू है माली G68 MC4 GPU के साथ आता है। इसका अंतुतु स्कोर आप यहाँ पर देख सकते हो और सीपीयू थ्रॉटलिंग भी टू गुड मिलता है। ऐसे भी ये सब स्कोर को मैं साइड में रख देता हूँ यार, गेमर के लिए फोन कैसा होने वाला है। अगर आप पबजी मोबाइल जैसा गेम खेलते हो तो आप इस फोन में 60 एफपीएस में आराम से खेल सकते हो स्क्रीन को रिकॉर्ड करके। यहाँ पर हीटिंग का इशू नहीं मिलता है और लैग या जीटर वगैरह नहीं मिलता है। जायरो जो है मस्त मिलता है। जब आप गेम खेलोगे स्मूथनेस तो बहुत ही अच्छा मिलता है, क्योंकि दोस्तों गेम खेलने में इस फोन में मजा आ जाएगा। ऐसे भी मेरे पास है इसका base variant eight G B one twenty eight G B variant. हाल फिलहाल में अभी के Time में जो ट्रेंड चल रहा है वर्चुअल रैम का फीचर्स ऑब्वियसली इस फोन में मिलेगा। L P D D R four X RAM है और U F S two point two storage type के साथ आता है। क्योंकि दोस्तों अगर आप गेमर हो, अगर आप फोन को थोड़ा हेवी में यूज करते हो तो आपके लिए ViVO Y100 perfect phone होगा। अब बात करते हैं दोस्तों वीवो की फोन का सबसे बड़ा हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में, जो है कैमरा। फोन के पीछे की तरफ है ट्रिपल कैमरा सेटअप। इसका जो प्राइमरी सेंसर है 64 मेगापिक्सल, जिसमें OIS भी है, टू टू करके दो सेंसर है। इसकी बैक कैमरा से आप 4K में 30 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हो वीडियो में कितना अच्छा स्टेबलाइजेशन देखने को मिल रहा है और यहाँ पर लाइटिंग पोजीशन को भी बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है। और यहाँ पर आप देख लीजिए ऑटो फोकस कितना फास्ट भी है।
या फिर डायनेमिक रेंज को भी बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है। अगर आप ज्यादा वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो ये जो फोन है आपके लिए परफेक्ट होगा। ऐसे भी कुछ फोटो सैंपल भी देख लीजिए, इसके बाद आपको आइडिया लग जाएगा ViVO Y100 का कैमरा कैसा है। आप यहाँ पर देख सकते हो 64 मेगापिक्सल के हिसाब से डिटेलिंग या कलर कॉन्ट्रास्ट कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। वीवो का फोन है यार, कलर के मामले में आपको निराश नहीं करेगा। लाइटिंग पोजीशन को भी बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है और फोटो खींचने के टाइम इसका ऑटो फोकस जो है बहुत ही फास्ट काम करता है। फोटो में डायनेमिक रेंज को अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। ऐसे भी इसमें है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, फुल एचडी में 30 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। वीडियो में तो स्टेबिलाईजेशन नहीं मिलेगा, लेकिन यार डिटेलिंग यहाँ पर आप देख सकते हो और स्किन टोन का कलर को कितनी अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है। वीडियो में डायनामिक रेंज ठीक ठाक है। कुछ फोटो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो यार, यहाँ पर 16 मेगापिक्सल के हिसाब से जो डिटेलिंग मिलेगा वो तो जबरदस्त है। यहाँ पर आप देख लीजिए स्किन टोन का कलर को कितनी अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है। आप ये नोटिस करिए मेरे फोटो की पीछे की तरफ भी डायनामिक रेंज को कितना अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है। प्रोटेक्ट मोड की तरफ देखा जाए बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन भी टू गुड देखने को मिलता है। ऐसे भी फोन नाइट में भी बहुत ही अच्छा फोटो खींचता है। कुछ नाइट फोटो का सैंपल भी आप यहाँ पर देख सकते हो। ओवरऑल दोस्तों मुझे ViVO Y100 का जो कैमरा है वो मुझे जबरदस्त लगा है। ऐसे भी दोस्तों आप बात करते हैं इस फोन के डिजाइन के बारे में। इस फोन का जो सबसे बड़ा हाईलाइटेड फीचर्स जो है वो मुझे लगा इसका डिजाइन में, क्योंकि दोस्तों ये जो फोन है बहुत ही सस्ते में कलर चेंजिंग बैक ऑफर करता है। आप यहाँ पर देख सकते हो इस फोन के पीछे की तरफ जब यूवी लाइट पड़ता है गिरगिटी की तरह इसका रंग बदलता है। आप यहाँ पर देख सकते हो देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। ऐसे भी फोन पतला और हल्का है, हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। इसका जो फ्रेम है वो फ्लैट एजेस के साथ आता है जो पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है। ऐसे भी इसके पीछे की तरफ कैमरा के आसपास में ग्लास यूज किया है जिसमें थोड़ा बहुत फिंगरप्रिंट का निशान आता है, लेकिन कैमरा पैनल के नीचे मैट फिनिशिंग है, इसमें क्रैशेस या फिंगरप्रिंट का निशान नहीं आता है। इसमें है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, बहुत ही फास्ट काम करता है। आप यहाँ पर देख सकते हो टैप करो तुरंत ओपन हो रहा है। फोन में है फ्लैट डिस्प्ले, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन इसमें छोटा रखा है, लेकिन यार ये फोन आता है यू शेप नॉच के साथ। अगर यहाँ पर सेंटर पंच होल रहता तो भाई मजा ही आ जाता। ऐसे भी दोस्तों फोन की अदर स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए जो फोन आता है एंड्रॉइड 13 के साथ और इसमें फनटच ओएस 13 है। फनटच ओएस 13 में दोस्तों ढेर सारी फीचर्स देखने को मिल जाएगा। आप फोन को ज्यादा सिक्योर करने के लिए ऐप को लॉक कर सकते हो, इसमें ऐप क्लोन का फीचर्स वगैरह मिलता है। इसमें इतना ज्यादा बग्स नहीं मिलता है, लेकिन बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स के साथ फोन आता है। ऐसे भी इसमें है गूगल डायलर, अगर आप चाहते हो तो वीवो का डायलर को आप यूज कर सकते हो। ये चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा, इसमें आप एसडी कार्ड को यूज कर सकते हो। ऐसे भी जो फोन आता है डुअल माइक के साथ, माइक का जो क्वालिटी है इसमें जबरदस्त मिलता है। 5G phone है, मल्टीपल 5G बैंड्स का सपोर्ट भी है। इसमें हैप्टिक फीडबैक टू गुड मिलता है और सार लेवल विद इन लिमिट भी है। और सबसे बड़ी बात है इसमें 3.5 mm ऑडियो जैक भी है। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी बैटरी के बारे में। इसमें है 4500 mAh की बैटरी और इनबॉक्स आता है 44 वाट की एडेप्टर के साथ।
Screen on time battery backup five hours के प्लस मुझे अभी तक मिल रहा है और फोन फुल चार्ज होने के लिए 55 मिनट के आसपास में Time लेता है, क्योंकि दोस्तों इसकी बैटरी बैकअप की तरफ देखा जाए एवरेज मिलता है। अगर आप फोन को थोड़ा हेवी में यूज करोगे तो सारे दिन आराम से निकल जाएगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं ViVO Y100 को लेना चाहिए कि नहीं। देखो यार इसका जो प्राइस है eight G B one twenty eight G B variant का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। अगर आप रॉय कंप्यूटर मोबाइल शॉप से परचेज करते हो तो आपको ढेर सारा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर आप कॉल करके फोन को ऑर्डर भी कर सकते हो। ऐसे भी दोस्तों मेरा ओपिनियन शेयर करूं तो दोस्तों ये जो फोन है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज में एक ऑलराउंडर फोन है भाई। गेमर के लिए अच्छा सा फोन है, पबजी मोबाइल जैसा गेम आप सिक्सटी एफपीएस में खेल सकते हो। कैमरा क्वालिटी धांसू है भाई और इसमें कलर चेंजिंग बैग भी मिल जाएगा और इसका डिस्प्ले का क्वालिटी भी अच्छा है, मूवी देखने में बहुत ही मजा आएगा और इसका बैटरी बैकअप भी अच्छा मिलता है। अगर आप ऑफलाइन स्टोर पर जाते हो, अगर आपका बजट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज तो आप इस फोन को आंख बंद करके परचेस कर सकते हो, आपके लिए परफेक्ट फोन होगा। ऐसे भी आपका क्या ओपिनियन है ViVO Y100 के बारे में, आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर सकते हो, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर आप ज्यादा कंफ्यूज हो आईक्यू नियो सेवन और आईक्यू नियो सिक्स लेकर तो इस कंपेरिजन वीडियो को आप देख लीजिए, आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा।